नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे दोस्तों बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र में व्यक्तित्व एवं समायोजन के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये 250 प्रश्नों की सीरीज है, ये प्रैक्टिस सेट सेकंड है, मैं फर्स्ट पहले ही डाल चुका हूँ। यदि उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों ये UPTET और CTET के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए और अंत में मुझे ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और जो 30 प्रश्न है उसमें आपको कितने नंबर आए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, व्यक्तित्व की संरचना के अंतर्गत गत्यात्मकता तथा स्थलाकृतिक पक्ष का अध्ययन किस मनोवैज्ञानिक ने किया? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है व्यक्तित्व की संरचना के अंतर्गत गत्यात्मकता तथा स्थलाकृतिक पक्ष का अध्ययन फ्रायड ने किया, तो इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है, जिस वस्तु के आधार पर एक व्यक्ति की दूसरे से भिन्नता की जा सके उसे लक्षण कहते हैं। यहाँ कथन है, यहाँ कथन किसका है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है यहाँ कथन मर्फी का है। अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व को प्रभावित करने में प्राकृतिक वातावरण की उपेक्षा नहीं की जा सकती। यह कथन है दोस्तों, यहाँ कथन किसका है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो इसका सही आंसर है यह कथन आर्गबन व नीमकॉफ का है। अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक क्रियाओं का एक रूप है जो गत्यात्मक संगठन है, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों दूसरा। अगला प्रश्न है, निम्न में से वह जो व्यक्तित्व को प्रभावित नहीं करता है क्या है? वंशानुक्रम है, वातावरण है, देखना है या फिर व्यायाम करना है। तो इसका राइट आंसर है जो व्यक्ति को प्रभावित नहीं करता वो देखना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित व्यक्तिनिष्ठ परीक्षण है। दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना कौन सा व्यक्तिनिष्ठ परीक्षण है। आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है जो व्यक्तिनिष्ठ परीक्षण है वो प्रश्नावली विधि है। अब प्रश्नावली विधि होती क्या है दोस्तों? इस विधि में प्रयोग के लिए व्यक्ति के गुणों के परीक्षण हेतु प्रश्नों की एक सूची तैयार की जाती है जिसमें व्यक्ति को हाँ अथवा नहीं में उत्तर देना होता है। कुछ प्रश्न ऐसे भी होते हैं जिसमें प्रश्न का पूरा उत्तर देना होता है। कभी-कभी चित्र दिखाकर उन चित्रों पर निशान लगाकर प्रश्नों का उत्तर दिया जाता है। जो प्रश्नावली होती है दोस्तों वो चार प्रकार की होती है। पहली होती है बंद प्रश्नावली, दूसरी होती है खुली प्रश्नावली, तीसरी होती है सचित्र प्रश्नावली और चौथी होती है मिश्रित प्रश्नावली। जो प्रश्नावली की सहायता से व्यक्ति की रुचि, अभिरुचि, आत्मविश्वास, प्रवृत्ति, सामाजिकता, प्रभुत्व, आत्मचेतना आदि गुणों की परीक्षा की जाती है। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों पहला होगा। अगला प्रश्न है, रेटिंग स्केल विधि निम्न प्रकार का परीक्षण है। व्यक्तिनिष्ठ परीक्षण है, वस्तुनिष्ठ परीक्षण है, प्रक्षेपण विधि है या फिर मनोविश्लेषण विधि है। तो इसका सही आंसर है जो रेटिंग स्केल विधि है दोस्तों वो वस्तुनिष्ठ परीक्षण है। तो इसका राइट आंसर है बी। अगला प्रश्न है, रोर्शा परीक्षण मापन करता है, किसका करता है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर होगा रोर्शा परीक्षण व्यक्तित्व का मापन करता है। अगला प्रश्न है, प्रक्षेपण विधि मापन करती है। दोस्तों आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है जो प्रक्षेपण विधि है वो भी दोस्तों व्यक्तित्व का मापन करती है। अगला प्रश्न है, कथा प्रसंग परीक्षण को निर्मित किया है, किसने किया दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, तो इसका सही आंसर होगा कथा प्रसंग परीक्षण मुर्रे एवं मार्गर ने निर्मित किया है। दोस्तों अब अपन इसके परीक्षण की बात करेंगे, उसके बाद इसकी विधि की बात करेंगे। इस परीक्षण में दैनिक जीवन से साम्य रखने वाले तीस चित्र होते हैं। कितने होते हैं दोस्तों? याद रखना तीस चित्र होते हैं, जिसमें दस चित्र लड़कियों के लिए होते हैं, दस चित्र लड़कों के लिए होते हैं और शेष दस दोनों के लिए होते हैं। अब इसकी विधि की बात करें तो परीक्षा संपादन में परीक्षक परीक्षार्थी को एक चित्र दिखाकर पूछता है कि चित्र में क्या हो रहा है, इसके होने का क्या कारण है, इसका क्या परिणाम होगा, चित्रांकित व्यक्ति एवं व्यक्तियों के विचार या भावनाएं क्या है। इन प्रश्नों के पूछने के उपरांत परीक्षक द्वारा परीक्षार्थी को एक एक करके दस कार्ड दिखाए जाते हैं। परीक्षार्थी से गत प्रश्नों की दृष्टि से चित्रों के विषय में कहानी बनाई जाती है और कहानियाँ तुरंत लिख दी जाती है। इसमें समय सीमा नहीं होती। जो कहानी है दोस्तों उसकी समय सीमा इसमें नहीं होती। तो अगला प्रश्न है, टीएटी परीक्षण में प्रयुक्त होने वाले कार्डों की संख्या होती है, थोड़ी देर पहले ही बताया दोस्तों कितनी होती है, तीस होती है, दस लड़कियों के लिए होती हैं, दस लड़कों के लिए होती हैं और दस दोनों के लिए होती हैं। तो इसका सही आंसर है सी। अगला प्रश्न है, रोर्शा स्याही धब्बा परीक्षण में प्रयुक्त होने वाले कार्डों की संख्या होती कितनी होती है दोस्तों? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है रोर्शा स्याही धब्बा परीक्षण में प्रयुक्त होने वाले कार्डों की संख्या दस होती है, जिसमें दोस्तों पांच कार्डों बिल्कुल काले होते हैं, दो कार्ड काले एवं लाल रंग के होते हैं और तीन कार्ड पर अनेक रंगों की स्याहियों के धब्बे होते हैं। तो इसका सही आंसर है पहला। अगला प्रश्न है, सीएटी या बाल बोध परीक्षण का निर्माण किया। दोस्तों चार ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, किसने किया? तो इसका सही आंसर है बाल बोध परीक्षण या सीएटी का निर्माण लियोपोल्ड बेलक ने किया। अगला प्रश्न है, समायोजन की प्रक्रिया है कैसी होती है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है समायोजन की प्रक्रिया में गतिशीलता होती है। अगला प्रश्न है, अंतःमुखी बालक होता है, कैसा होता है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है जो अंतःमुखी बालक होता है वो एकांत में विश्वास रखने वाला होता है। अगला प्रश्न है, अत्यधिक वाचाल, प्रसन्नचित्त करने वाले तथा सामाजिक प्रवृत्ति के धनी वाले व्यक्ति का व्यक्तित्व होता है, किस प्रकार का होता है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है, तो इसका सही आंसर है अत्यधिक वाचाल, प्रसन्नचित्त करने वाले तथा सामाजिक प्रवृत्ति के धनी वाले व्यक्ति का व्यक्तित्व बहिर्मुखी होता है। अगला प्रश्न है, कौन सा प्रेरक जन्मजात नहीं है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं दोस्तों आपके सामने, इसमें से बताना है एक प्रेरक ऐसा है जो जन्मजात नहीं है, तो इसका सही आंसर है जो जन्मजात प्रेरक नहीं है वो आकांक्षा का स्तर है। अगला प्रश्न है, समायोजन की विधियां हैं, कौन सी विधियां हैं दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। ये भी बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो उसका सही आंसर है जो समायोजन की विधियां होती है वो उदात्तीकरण, प्रक्षेपण और प्रतिगमन तीनों ही समायोजन की विधियां हैं। तो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, समायोजन दूषित होता है। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है जो समायोजन है वो किससे दूषित होता है। तो इसका सही आंसर है समायोजन कुंठा से और संघर्ष से, दोनों से ही दूषित होता है। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त दोनों से। अगला प्रश्न है, एक समायोजित व्यक्ति की विशेषता नहीं है। दोस्तों चार ऑप्शन है, उसमें से एक ऑप्शन ऐसा है जो समायोजित व्यक्ति की विशेषता नहीं है, वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर है व्यक्तिक उद्देश्यों का प्रदर्शन। यह एक समायोजित व्यक्ति की विशेषता नहीं है। अगला प्रश्न है, जब बालक अपनी असफलताओं के दोष को किसी और के ऊपर लादने की कोशिश करके अपने तनाव को कम करने का प्रयास करता है, वह विधि कहलाती है। वह विधि कौन सी कहलाती है दोस्तों? चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है वह विधि स्थानापन्न समायोजन कहलाती है। अगला प्रश्न है, समायोजन नहीं कर पाने का कारण है। दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रश्न है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है ये। तो इसका सही आंसर क्या होगा? द्वंद्व होगा, तनाव होगा, कुंठा होगा या फिर ये सभी होगा। तो इसका सही आंसर है जो समायोजन नहीं कर पाने का कारण द्वंद्व, तनाव और कुंठा तीनों ही समायोजन नहीं कर पाने का कारण है। तो इसका सही आंसर है ये सभी। अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व का कुसमायोजन प्रकट होता है किसमें होता है दोस्तों? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है व्यक्तित्व का कुसमायोजन झगड़ालू प्रवृत्तियों में, पलायनवादी प्रवृत्तियों में और आक्रामक कार्य के रूप में प्रकट होता है। तो इसका सही आंसर है इन सभी में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कुसमायोजित बालक है। दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना कौन सा होता है। कुसमायोजित बालक परिवेश से अनुकूल बनाने में समर्थ होता है, असामाजिक स्वार्थी व सर्वथा दुखी होता है और साधारण सी बाधा उत्पन्न होने पर मानसिक संतुलन खो देता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, छात्रों को अपना अधिकतम विकास करने में सहायता देने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ती है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर होगा छात्रों को अपना अधिकतम विकास करने में सहायता देने के लिए परामर्श की आवश्यकता पड़ती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षण है? दोस्तों चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर होगा स्वमूल्यांकन की योग्यता, समायोजनशीलता और आत्मविश्वास तीनों ही मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति का लक्षण है। तो इसका सही आंसर है इनमें से सभी। अगला प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का उद्देश्य क्या है? दोस्तों मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का उद्देश्य आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से बताना है। तो इसका सही आंसर है मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का उद्देश्य मानसिक रोगों का उपचार करना है। तो इसका सही आंसर है तीसरा। अगला प्रश्न है, साधारण शब्दों में हम कह सकते हैं कि मानसिक स्वास्थ्य संपूर्ण व्यक्तित्व का पूर्ण सामंजस्य के साथ कार्य करना है, ऐसा कहा गया है। किसके द्वारा कहा गया है दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऐसा हेडफील्ड द्वारा कहा गया। अगला प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य के निम्नलिखित पहलू है सिवाय किसके दोस्तों? चार ऑप्शन है, इसमें से बताना है कि मानसिक स्वास्थ्य के इसमें तीन पहलू दे रखे हैं, एक पहलू नहीं है, वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर है मानसिक स्वास्थ्य के पहलू है सिवाय सांस्कृतिक पहलू के। अगला और लास्ट प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का संबंध मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने और मानसिक असंतुलन को रोकने से है, ऐसा कहा गया है। दोस्तों चार ऑप्शन है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये किसने कहा ऐसा? तो इसका सही आंसर है ऐसा हेडफील्ड द्वारा कहा गया। दोस्तों आज के 30 प्रश्न आपको कैसे लगे प्लीज़ मेरे comments बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और जो 30 प्रश्न है उसमें आपको कितने नंबर आए दोस्तों ये भी बताइएगा। और अभी तक मेरे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाइए जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।